Hello everyone, good morning. कैसे हैं मेरे सारे फ्रेंड्स? आई होप कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइस सुबह सुबह का टाइम था अराउंड सिक्स फोर्टी फाइव का या उसके बाद का ही। और मैं जैसे ही उठी ना तो मैं बाहर का वेदर देखती हूँ पहले कर्टेन ओपन करके कि कैसा है। तो मैंने देखा ना तो मुझे इतना सुंदर ये सूरज दिखाई दे रहा था। तो फिर मैं बालकनी में आई, मैंने थोड़ा सा शूट किया। तो ये ना बिल्डिंग के पीछे से धीरे धीरे निकला, इतना प्यारा लग रहा था ना। तो मतलब इसे देखकर ना मेरा तो जो है ना आज का दिन बन गया सुबह सुबह। और वैसे भी आज जो है ना काफ़ी ज़्यादा थकान हो रही थी मुझे, क्योंकि अगर आपने मेरा लास्ट व्लॉग देखा होगा ना तो हम गए थे, भाई की एनिवर्सरी थी वो सेलिब्रेट करने नोएडा, और डुग्गू का स्कूल था तो इसलिए हमें जो है रात में ही लौट कर आना पड़ा। तो हमें बज गए थे रात के साढ़े ग्यारह पहुँचते पहुँचते, और फिर सोने में जो है ना बारह ही बज गए थे। तो इस वजह से जो है ना मतलब ऐसा लगा था कि नींद पूरी ही नहीं हुई है। तो मेरी तो मतलब मुझे इतनी ज़्यादा थकान सी हो रही थी। एक तो कहीं पर जाते हैं ना तो उसकी भी थकान हो जाती है, ऊपर से ट्रैवल की भी थकान हो जाती है। तो मतलब मैं मैं तो आज इतनी मतलब शरीर में ना थकान थकान हो रही थी और मेरी आंखें पता नहीं क्यों इतनी ज़्यादा दुख रही थी, समझ में नहीं आ रहा था। मतलब मेरा मन ये कर रहा था कि बस मैं ना आंखें बंद किए हुए ही लेटी रहूँ। बट घर के काम तो करने ही होते हैं, क्योंकि चाहे कुछ भी हो जाए घर एक ऐसी चीज़ होती है ना जिसके काम जो है ना कभी ख़त्म नहीं होते, चाहे आप बीमार पड़ जाओ चाहे कुछ भी हो जाए, बट घर के काम तो करने ही होते हैं। तो इसलिए आज जो है ना हस्बैंड ने रात ही बोल दिया था, ब्रेड रखी हुई थी कि डुग्गू को सैंडविच दे देना और हम भी कुछ हल्का फुल्का बना लेंगे, क्योंकि ब्रेड ज़्यादा नहीं थी। तो इसलिए मैंने डुग्गू को तो उसके फेवरेट सैंडविच बना कर दे दिए थे और अपने और हिमांशु के लिए मैंने बना लिया था पोहा। तो ये जो टमाटो सॉस होती है ना ये यूज़ हुई थी बट ख़त्म हो गई थी, तो इसलिए नया पैकेट मैंने जो है निकाला था जो मैं लेकर आई थी विशाल मेगा मार्ट से, और बस उसको रख दिया था मैंने रिफ़िल करके। और अभी जो है ना जो किचन की थोड़ी बहुत क्लीनिंग थी वो मैं यहाँ पर कर रही हूँ, क्योंकि क्लीनिंग के बिना तो मुझे मतलब अच्छा ही नहीं लगता है, चाहे मैं बीमार हूँ या कुछ भी हूँ। मतलब जब तक हालत मेरी ऐसी नहीं होती कि बिल्कुल उठा ही नहीं जा रहा है तब की बात अलग है, अदरवाइज़ मुझे जो है ना गंदा घर बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। अगर थोड़ी सी भी हिम्मत होती है ना तो मैं बस अपने घर को क्लीन रखने की कोशिश करती हूँ बीमारी में भी। तो अभी बस थोड़ा सा क्लीन वगैरह कर रही थी। ये रैक रखी हुई ना जिस पे टी और शुगर के कंटेनर रहते हैं, वहाँ थोड़ा सी गंदगी हो रही थी तो उसको भी जो है ना मैंने क्लीन कर दिया था। और सुबह ही मैंने जो है ना कपड़े भी वॉश होने के लिए लगा दिए थे। तो आ, क्या ना ये जो कपड़े आप देख रहे हैं ना स्टैंड पर, ये कल ही मैंने वॉश किए थे मतलब नोएडा जाने से पहले, और रात में लेट आए ना तो अभी तो वेदर मतलब अच्छा है, ऐसे मतलब कोई ठंड वाली वो नहीं है, तो इसलिए कपड़े बाहर ही रहने दिए थे। और देखिए सुबह मतलब अच्छी धूप निकली तो इन सबको फिर से धूप लग गई। और जो कपड़े मैंने वॉश किए थे वो भी मैं यहाँ पर लेकर आ गई थी, कुछ तो वो थे जो कल पहने थे और कुछ पहले भी थे, डुग्गू की यूनिफॉर्म वगैरह थी, तो बस वही जो है ना मैं यहाँ पर डालती जा रही हूँ। और धूप इस टाइम इतनी तेज़ थी ना कि मतलब धूप में खड़ा होना ना बहुत मतलब दिक्कत कर रहा था मुझे, क्योंकि मैंने आपको बताया ना मेरी आंखों में पेन हो रहा था, मतलब ऐसा लगा था जैसे आंखों में ना कुछ चुभ रहा हो। तो उसकी वजह से तो सूरज को देखना भी मतलब बड़ा भारी था, उससे ना मेरे सर में भी थोड़ा सा दर्द होने लगा था। और फिर जब मैं अंदर आई ना तो उसके बाद से मेरे सर में जो है ना दर्द होना हो गया था और मुझे थोड़ा सा मतलब लो फील होने लगा था। तो बस कपड़े वगैरह डाल दिए थे और उसके बाद मैं आ गई थी बेडरूम में। आज जो है ना मुझे ये बेडशीट भी चेंज करनी थी, मैंने आपके साथ पिछले व्लॉग में भी शेयर की थी, बस इसलिए नहीं की थी क्योंकि उस दिन मुझे निकलना था, जल्दी थी, और इसलिए मैंने सोचा आज जो है ना इसको तो चेंज करना ही है। तो बस ब्लैंकेट वगैरह को मैं हटा रही हूँ। और पहले तो मैंने सोचा था कि मैं ना इस पर कॉटन की मेरे पास थोड़ी सी थिक वाली जो है बेडशीट है वो डाल देती हूँ, बट हस्बैंड ने कहा कि अभी ना थोड़ी सी मतलब जो ये जाती हुई ठंड होती है ना इस, इसके इसमें ना और ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। तो उनकी भी तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, डुग्गू को भी खांसी सी थी, तो इसलिए फिर मैंने जो है ना सोचा चलो अभी एक वीक के लिए और जो है ना ये जो है वोम वाली बेडशीट ही डाल देती हूँ। और जब जो है वेदर और थोड़ा ठीक हो जाएगा, मतलब गर्मियाँ सी हो जाएंगी, ठंड नहीं रहेगी बिल्कुल भी, तब मैं जो है कॉटन वाली बेडशीट डाल दूँगी। तो अभी जो है ना वेदर थोड़ा सा ठीक होने लगा है ना, तो काम करने का भी मन करता है, नहीं तो इतनी ज़्यादा ठंड थी ना कि मतलब हिम्मत नहीं होती थी कुछ भी करने की। तो थोड़ा सा वेदर सही होता है ना तो एनर्जी भी आती है बॉडी में और काम करने का भी मन करता है। बट अब ये थोड़ी सी चिंता होने लगी कि अब जो है ना गर्मी आनी स्टार्ट हो जाएंगी और फिर से बस यही हाय गर्मी हाय गर्मी। तो क्योंकि ठंड तो थोड़ी बहुत बर्दाश्त हो जाती है, अगर आपको ज़्यादा ठंड लग रही है ना तो आप कपड़े ज़्यादा पहन लो, बट गर्मी में तो मतलब ऐसा लगता है कि बॉडी के अंदर से ही ना गर्मी निकल रही है, तो उसमें तो चाहे मतलब कितने भी आप कॉटन के कपड़े पहन लो कुछ भी। तो अभी बस यही है कि अब जो है ना गर्मियाँ स्टार्ट हो जाएंगी और फिर से वही मतलब चिपचिपाहट वाला सब कुछ, पसीना वगैरह ये स्टार्ट हो जाएगा। तो बस देखिए मैंने ना बेडशीट वगैरह सब चेंज कर दी थी और जो भी सामान इधर उधर फैला हुआ था ना, मतलब जब भी हम कहीं रेडी होकर जाते हैं तो आपको पता ही होगा कि थोड़ा बहुत सामान जो है ना इधर उधर रह ही जाता है। और मैं तो वैसे भी कल इतनी जल्दी में गई थी ना, तो फिर जो है ना कुछ सामान ऐसे ही छोड़ कर चली गई थी कि आके कर लूँगी। तो बस वही सब कुछ जो है ना मैं यहाँ पर समेटने पे लगी हुई थी। और उसके बाद आ गई थी मैं अपने दूसरे वाले रूम में। तो मैं बता रही था मतलब वेदर अभी ऐसा हो रहा है, कभी ठंड हो रही है कभी गर्मी सी हो रही है, समझ में नहीं आता है कि कैसे कपड़े पहने। तो इस वजह से जो है ना मेरे हस्बैंड और मैं दोनों ही, उन्होंने बोला था कि अपना जो है ना तुम्हें जैकेट या कोट जो कुछ भी रखना है रख लेना, क्योंकि वेदर का कोई भी भरोसा नहीं है। तो वो अपनी जैकेट ले गए थे, मैं अपना कोट ले गई थी। और डुग्गू के कपड़े तो मतलब थोड़ा रखे ही थे मैंने, क्योंकि बच्चों के तो एक्स्ट्रा रखने ही होते हैं। बट हम दोनों के कुछ भी यूज़ नहीं हुआ, क्योंकि जो पार्टी थी वो भी अंदर थी रेस्टोरेंट में, तो अंदर तो मतलब ठंड वगैरह लगने का कोई चांस ही नहीं होते हैं। तो बस उन सबको जो है ना मैंने ऐसे ही अरेंज करके रख दिया, जैसे ले गई थी ना निकाल के वैसे ही ला कर रख दिए थे। अभी आ गई हूँ लिविंग रूम में, तो बैग देख रहे हैं ना, ये डुग्गू के कपड़े थे जो डुग्गू पहन कर गया था। और बच्चे तो लाइट कलर के कपड़े पहना दो ना तो वो तो मतलब बिल्कुल ऐसे भूत जैसे कर देते हैं, तो वही बस हाल डुग्गू का था। डुग्गू के कपड़े थे निकाले मैंने बैग में से, वॉश करने के लिए उनको डाल दिया था। और आज ना मैं पूरे घर के जैसे मतलब बेडशीट चेंज की है और सोफ़ा कवर चेंज करूँगी। और आज मैं डाइनिंग टेबल पर भी जो है ना इसका जो क्लोथ है टेबल क्लोथ वो डालने वाली थी, क्योंकि बिना क्लोथ के ना ये बहुत ज़्यादा मतलब क्लीनिंग माँगता है। दिन में तीन से चार बार जो है ना इसको क्लीन करना पड़ता है। लेकिन जब वो टेबल क्लोथ डल जाता है ना तो फिर तो हार्डली जो है दो बार ही उसको क्लीन करना पड़ता है, नहीं तो क्योंकि ब्लैक कलर का है ना ग्लास तो इस पर धूल बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। तो इसलिए फिर मैंने सोचा आज जो है ना इस पर टेबल क्लोथ डाल देती हूँ, इससे जो है ना मेरा काम थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो टेबल क्लॉथ वगैरह डाल देता हूँ और अब बस इस पर जो सामान रखे होते हैं उनको भी जो है ना मैं एक बार क्लीन कर लूँगी। साथ ही साथ जो है ना मुझे आज बेड के जो कवर सॉरी सोफ़े के जो कवर है ना वो भी चेंज करने थे, क्योंकि वो भी काफ़ी दिनों से डले हुए थे। और भले से मतलब उनका जो कलर है वो ऐसा नहीं है कि गंदा दिखाई दे, बट फिर भी कुछ दिनों के बाद ना जब आप कोई कपड़ा बिछाते हैं तो उसकी ना जो शाइनिंग होती है ना वो थोड़ी सी डल होने लगती है। तो इसलिए जो है ना वो मुझे डल डल से दिखाई दे रहे थे। तो फिर मैंने सोचा कि चलो आज जो है ना सोफ़े के कवर को भी मैं चेंज ही कर देती हूँ। तो इसलिए मैंने आज जो है ना वाइट वाले जो सोफ़ा कवर थे वो डालने की सोची थी। तो अभी तो मतलब इतना, अभी मतलब वेदर थोड़ा सा ठीक होने लगा है ना, तो कॉटन के जो ये होते हैं सोफ़ा कवर सूखने में इतना टाइम नहीं लगता है, तो इसलिए मैंने वाइट वाले भी डाल दी, क्योंकि जो है ना वाइट वाले जो कवर होते हैं ना वो बहुत जल्दी गंदे होते हैं, मतलब तीन से चार दिन ही बस डल सकते हैं वो। नहीं तो जो अदर कलर होते हैं जैसे ये ब्राउन डला हुआ था, रेड वाले हैं मेरे पास, वो तो मतलब मैं एक एक दो दो हफ्ते भी चला देती हूँ, बट ये वाइट वाला नहीं ऐसा होता है। जो मेरा ये इधर वाला सोफ़ा है ना जिस साइड मैं अभी बैठी हूँ, इस वाले सोफ़े का कवर तो बहुत जल्दी गंदा होता है क्योंकि मोस्टली इसी साइड बैठा जाता है। दूसरा वाला जो सोफ़ा है ना जिस पर मैं कवर डाल रही हूँ उस पर इतना नहीं बैठते हैं, तो इसलिए जो है ना ये वाला कवर गंदा हो जाता है, तो फिर मुझे दोनों ही वॉश करने पड़ते हैं। और अभी देखिए मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि अगर मैं पूरे सोफ़े पर जो है ना इसी तरह से डाल दूँ तो कैसा लगेगा। तो बस मेरे माइंड में ना ये सब चलती रहते हैं किस तरह से जो है ना घर को थोड़ा सा नया लुक दे सकती हूँ मैं। तो अभी बस देखिए वो सब देखा मैंने और फिर बस कवर को मैंने डाल दिया सोफ़े पर और इसके कुशन वगैरह जो है ना मैं अच्छे से लगा दूँगी। और उसके बाद नंबर आता है थोड़ी सी डस्टिंग करने का।
तो भले से मतलब हम कल मॉर्निंग में गए थे और नाइट में आ गए थे, बट मेरे माइंड में ना एक ये रहता है कि जब भी मैं कहीं जाती हूँ ना और उसके बाद घर आऊँ तो मैं ना अपने घर को थोड़ा अच्छे से एक बार क्लीन कर दूँ। तो मतलब इतना ज़्यादा कुछ तो मैंने क्लीन नहीं किया, बट बस डस्टिंग वगैरह थोड़ी ठीक सी कर दी थी डाइनिंग टेबल पर और सेंटर टेबल पर, और कहीं तो नहीं की क्योंकि मैंने अभी की थी। और बस उसके बाद जो है ना सारे काम हो गए थे। और मैंने बताया ना आज मैं थोड़ा सा लो फील कर रही थी और मेरे ना मतलब सर में भी दर्द होने लगा था हल्का सा, जो है ना मुझे पता नहीं क्यों जुकाम वाली फीलिंग होने लगी थी। तो फिर कुछ और ज़्यादा शूट करने का मन नहीं किया, तो बस नहाकर आ गई थी। और उसके बाद वही अपना छोटा मोटा स्किन केयर और वो करने के बाद जो है मुझे आज वैसे हेयर वॉश करना था, बट मैंने आज नहीं किया क्योंकि मन नहीं था। और फिर जो है ना मैं अपना जो भी यहाँ से हो जाएगा तो जाऊँगी मैं अपनी पूजा वगैरह करने। लेकिन उससे पहले जो है ना मैं जैसे ही किचन में गई तो मुझे ध्यान आया कि जो बेडशीट मैंने उतारी थी ना वो मैंने वॉश की थी, तो पहले मैं उसको डाल कर आ गई थी। उसके बाद जो है आ, मैं आ गई थी अपनी पूजा वगैरह करने जो मॉर्निंग की होती है। और बस यहाँ पर जो है ना पूजा वगैरह कर लूँगी। और उसके बाद जो है ना मेरे जो और घर के काम है ना, और घर के क्या मतलब अभी तो मैं क्योंकि मतलब सेहत थोड़ी सी मुझे ख़राब लग रही थी तो मैं थोड़ा सा रेस्ट करूँगी। खाने वगैरह का देखना है कि लंच में आज क्या बनना है। तो बस देखिए यहाँ पर जो है ना हो रही है पूजा। उसके बाद जल वगैरह मैं चढ़ा कर जाऊँगी सीधा किचन में, कुछ फ्रूट वगैरह कट करने हैं मुझे। तो हस्बैंड को जैसे सर्दी हो रही ना तो मैंने उनके लिए जो है अमरूद को अवन में गर्म करके काट दिया था। गुआवा मुझे इतने ज़्यादा अच्छे लगते नहीं हैं तो इसलिए मैंने जो अमरूद है वो तो दिया है हस्बैंड को। और मैंने अपने लिए जो है ना मैं कीनू मैंने रखा था, तो मुझे ना कीनू बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, संतरे से कई गुना अच्छे लगते हैं क्योंकि ये ना मीठे निकलते हैं और संतरा जो होता है ना वो खट्टा निकलता है। तो बस इस तरह से जो है ना आज मैंने थकान के बाद भी और और थोड़ी सी तबीयत ख़राब होने के बाद भी ना अपने घर की क्लीनिंग कुछ इस तरह से कर ली। और देखिए कवर चेंज करने के बाद सोफ़ा कितना सुंदर लग रहा है। तो बस अब मैं जो है यहाँ पर इंजॉय कर रही हूँ अपने कीनू को। और अब इस वीडियो का एंड करते हैं हम और मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो पर। और चलिए मिलती हूँ, बाय बाय।